हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Guruji exam centre पर। तो दोस्तों हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश स्पेशल का टेस्ट लगाएंगे, जो कि डेली यहाँ पर आपको शाम को साढ़े सात बजे इस चैनल पर आपकी UPGK की क्लास चलती है। तो अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अब आपके पास देखो समय नहीं रहा है, है ना, और जितनी भी क्लासें आपको दे रहे हैं तो डेली के डेली कवर करते रहिए। प्लेलिस्ट बना दिया है जहाँ पर रीजनिंग, हिंदी, जीके, जीएस, ठीक है, करंट अफेयर, UPGK सब कवर करते रहिए, ठीक है। और चलते ही स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। चलिए सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम। चलो स्टार्ट करें। चलिए तो पहला प्रश्न आपका दिया है, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना को लागू किया गया था। और इस प्रश्न को हमने कल की वीडियो में कमेंट बॉक्स में पूछा भी था, काफ़ी लोगों ने जवाब भी दिया था, है ना। तो यहाँ पर याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना, बही योजना जो आपकी थी वो आपकी कब, बानवे में, ठीक है, कब, बानवे में। तो आपका जवाब यहाँ पर सी हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में किसान बही योजना आपकी थी। वहीं पर जो आपकी चकबंदी आई थी, है ना, वो आपकी कब थी, तो आपकी उन्नीस सौ चौवन में चकबंदी थी, ठीक है, चार से चकबंदी, है ना, और चार से चौवन याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, ग्रेनाइट पट्टियां तथा स्लेट बनाए जाते हैं। ग्रेनाइट पट्टियां तथा स्लेट बनाए जाते हैं, ये कहाँ पर बनाए जाते हैं, यहाँ पर देना है जवाब सही कौन सा बनेगा। तो याद रखिए आपकी चुनार में, ठीक है, चुनार का घेरा आपने सुना होगा, हुमायूं वाला, है ना, शेर शाह सूरी हुमायूं का जो चुनार का घेरा हुआ था। तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा कौन सा, सी हो जाएगा, चुनार में बनाए जाते हैं। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, राजघाट बांध एवं नहर परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के बराबर बराबर सहयोग वाली संयुक्त परियोजना है जो बनाई जा रही है। तो ये बनाई जा रही संयुक्त परियोजना कहाँ पर, राजघाट वाली, तो आपको पता है कि आपकी बेतवा नदी पर है ना, ये आपने कई बार पढ़ा भी होगा कि बेतवा नदी पर है, ये उत्तर प्रदेश और आपके मध्य प्रदेश की संयुक्त आपके, अ, बनाई जा रही परियोजना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था अब एक पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है। तो पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है, यहाँ पर जवाब सही कौन सा बनेगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा, यूकेलिप्टस। जवाब आ रहे हैं सभी के, डी आ रहे हैं, डी बिल्कुल सही है, डी नंबर आपका हो जाएगा, यूकेलिप्टस है। और ऐसा इस कारण से होता है, है ना, क्योंकि ये पानी, इसकी खपत पानी बहुत होती है, मतलब देखा जाए एक दिन में दो सौ लीटर तक खपत करने की क्षमता होती है, है ना। तो जिस क्षेत्र में जिस जगह लगा दोगे तो वहाँ का पानी क्या हो जाता है, सोख लेता है। यही कारण कह सकते हैं कि इसे प्रकृति का दुश्मन भी कहा जाता है। और आप देखते भी हैं कि जो आपकी यूकेलिप्टस हो, लगे होते हैं तो आपके नहर वगैरह किनारे किनारे आपके लगे भी होते हैं, वहाँ पर दिक्कत नहीं होती। लेकिन पेड़ों के पास अगर कहीं खेत पर लगा दिया गया तो वो जो आसपास का जो क्षेत्र होता है वो सूखा ही रह जाता है, है ना। चलिए आगे आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है कि अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई। अमीर खुसरो ने किसकी भूमिका, किसके विकास में भूमिका निभाई थी, तो यहाँ पर जवाब देना है, सही जवाब कौन सा बनेगा।
अमीर खुसरो, सबका जवाब आ रहा है, सबका जवाब बिल्कुल सही है, वेरी गुड। यही आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी खड़ी बोली में, ठीक है, खड़ी बोली में अग्रणी भूमिका निभाई, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया है कि अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? चलिए बताइए भाई, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? तो आगरा में, बाराबंकी में, एटा में या इटावा में? सही जवाब बनेगा कौन सा? एटा में, बिल्कुल सही है, एटा आपका जवाब हो जाएगा एटा में, है ना, कासगंज एटा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? वैशाली में, लुम्बिनी में, कपिलवस्तु में या पाटलिपुत्र में? कहाँ हुआ था? तो आपका जवाब हो जाएगा कौन सा? बी, आपके लुम्बिनी, है ना, लुम्बिनी हो जाएगा। ऑप्शन रेड आपका बनेगा यहाँ पर बी नंबर, लुम्बिनी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कह रहा है सबसे छोटा वन्यजीव विहार कौन सा है? सबसे छोटा वन्यजीव विहार आपका कौन सा है? कछुआ जन वन्यजीव विहार वाराणसी, रानीपुर वन्यजीव विहार बांदा में, चंद्रभान वन्यजीव विहार चंद्रप्रभा होता है ना, चंद्रप्रभा होता है तो आपके चंदौली में, और कतरनिया घाट वन्यजीव विहार आपके बहराइच में। इनमें से जवाब सही कौन सा हो जाएगा? तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका कछुआ वन्यजीव विहार आपका वाराणसी। इन ऑप्शन के अनुसार कौन सा जाएगा? तो यहाँ पर आपका ए हो जाएगा। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि नैमिषारण्य तीर्थ किस राज्य में है? नैमिषारण्य तीर्थ जो आपका है किस राज्य में है, किस जन, ओ सॉरी, किस जनपद में है ना, किस जनपद में है, जनपद पूछा है, जनपद बताना है। चलिए, तो नैमिषारण्य आपकी कहाँ पड़ता है? तो आपकी सीतापुर। कहाँ पड़ता है? सीतापुर में। यहीं से क्वेश्चन आपका बना था कि आपके साठ हज़ार ऋषि मुनियों ने, है ना, महाभारत का वाचन यहीं से किया था। तो जवाब यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया है, जौनपुर नगर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई थी? जौनपुर नगर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई थी? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक या अकबर? तो देखो यहाँ पर जौना खां किसे जानते थे? जौना खां के नाम से जानते थे आपके किसे? मोहम्मद बिन तुगलक को। तो इसी के यहाँ पर स्मृति में बनाया गया, तो जवाब यहाँ पर बी हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहे ठुमरी गायिका गिरजा देवी का जो संबंध है, ठुमरी गायिका गिरजा देवी का जो संबंध है ये आपके कहाँ से है? बनारस घराने से, जयपुर घराने से, लखनऊ घराने से, किसी से नहीं। तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है, ए नंबर जिसका जवाब आ रहा है बिल्कुल सही है, बनारस घराने से संबंध है इनका ए नंबर। आगे आते हैं, उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पर है? गोरखपुर, इलाहाबाद, आगरा या लखनऊ? तो जवाब क्या बनेगा आपका? तो आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी, आपके लखनऊ में। ठीक है, लखनऊ में ऑप्शन डी हो जाएगा, लखनऊ में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में निवास करती है? देश में देखा जाए तो कुल जनसंख्या का आपके उत्तर प्रदेश में निवास करती है। यहाँ पर जवाब सही कौन सा बनेगा? चलिए जवाब देना है, सभी को जवाब देना है।
तो यहाँ पर आपका जवाब बनेगा ऑप्शन ए सोलह दशमलव सात परसेंट, ठीक है ना, लगभग आपके साठ या सत्तर मतलब कह सकते हैं सोलह दशमलव साठ सत्रह, ठीक है। तो आपका जवाब हो जाएगा कौन सा, ए नंबर आपका सही हो जाएगा। आगे आते हैं, सबसे लंबी आपकी नहर कौन सी है? उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर बताना है और वही सभी के पूरे पूरे सही होना चाहिए, पूरे पूरे सही होना चाहिए, तब तो फ़ायदा है उत्तर प्रदेश में कि आपने इतनी बार पढ़ा है और इस बार को आप लगा रहे हैं तो पूरे पूरे सही तो होना चाहिए आपके, है ना। चलिए, तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? यहाँ पर जवाब कौन सा बनेगा? घाघरा नहर, केन नहर, निचली गंगा नहर या शारदा नहर, कौन सी बनेगी? तो आपका जवाब हो जाएगा शारदा नहर, ऑप्शन बनेगा डी नंबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय शिलान्यास किसने किया था? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय शिलान्यास किसने किया था? यहाँ पर जवाब देना है और इसका जवाब कौन सा हो जाएगा? Annie Besant, Hard Lord Hardinge, Madan Mohan Malviya या विभूत नारायण सिंह, किसने किया था? तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे कौन से? मदन मोहन मालवीय, है ना। ऑप्शन आपका बनेगा कौन सा? सी, मदन मोहन मालवीय आपका जवाब सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, निम्न में से कौन उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना इनमें से कौन सी है? चलिए, शारदा सहायक नहर परियोजना, और आपके यहाँ पर कौन है? ज्ञानपुर नहर परियोजना, गोकुल बैराज परियोजना, है ना, गोकुल बैराज होना चाहिए, बैंगन दिया है, गोकुल बैराज परियोजना, है ना। तो आपका जवाब सी बिल्कुल सही है, गोकुल बैराज परियोजना, ये आपकी है सी नंबर, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपका दिया है, पूरा पश्चिम और उत्तर दक्षिण की जो कॉरिडोर है, है ना, ये सिक्स लेन जो आपका राष्ट्रीय राजमार्ग है, ये एक दूसरे से मिलते कहाँ पर हैं? ये एक दूसरे से कहाँ पर मिलते हैं? तो यहाँ पर आपको देना है जवाब कौन सा हो जाएगा, सही जवाब देना भाई, सही जवाब सबके आ रहे हैं, कह रहे हैं सी नंबर, सी नंबर आपने बिल्कुल सही चुना है, आपका सी नंबर ही बिल्कुल सही है आपके झांसी में, ठीक है, झांसी में। अगला प्रश्न आपसे दिया गया है, महात्मा बुद्ध का निर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? महात्मा बुद्ध को निर्वाण जो प्राप्ति हुई वो आपकी कहाँ हुई थी? मतलब आप कह सकते हैं कहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी। चलिए, तो यहाँ पर देखो निर्वाण शब्द इसलिए बोला जाता है कि बोला जाता है ना मोक्ष की प्राप्ति हो गई। तो यहाँ पर निर्वाण की जो प्राप्ति हुई थी इन्हें कहाँ पर हुई थी? काशी में, लुम्बिनी में, कुशीनगर में या श्रावस्ती में। तो आपने सुना होगा कुशीनारा, है ना, कुशीनारा का ही आपका जो नाम है वो कुशीनगर है। तो जवाब यहाँ पर सी हो जाएगा, है ना, ऑप्शन आपका बनेगा सी नंबर, यहाँ पर आपका कुशीनगर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि कुशीनारा वर्तमान कुशीनगर किसकी राजधानी है? कुशीनारा वर्तमान में जो आपकी राजधानी है वो आप किसकी राजधानी है? चलिए जवाब दीजिए भाई यहाँ पर।
सही जवाब कौन सा बनेगा? आपका जवाब यहाँ पर सही कौन सा बनेगा? चलिए तो भा, भागलों की, लिच्छवियों की या मल्लों की या शाक्यों की, इनमें से सही जवाब कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा मल्लों की। किसकी थी? तो मल्लों की थी। इसका राइट आंसर आपको बनेगा सी नंबर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का जो प्रसिद्ध तीर्थ है वो आपका कौन सा है? उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म के जो दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है वो आपका कौन सा है? चलिए, कौशाम्बी, सारनाथ, देवीपाटन या आपका कुशीनगर। तो आपका जवाब बनेगा कौन सा? तो कौशाम्बी। ठीक है, कौशाम्बी ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? आगरा शहर की स्थापना किसने किया था? बताइए भाई। बहलोल लोदी, फिरोज शाह तुगलक, खिज्र खां या सिकंदर लोदी। सही जवाब क्या बनेगा? तो सिकंदर लोदी आपका जवाब आ रहा है, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका सिकंदर लोदी। आगे बढ़ते हैं, भारतीय दलहन शोध संस्थान, भारतीय दलहन शोध संस्थान आपसे पूछा गया है और ये आपके कहाँ पर है? लखनऊ, कानपुर, फैजाबाद या आपके वाराणसी में। कहाँ पर पड़ेगा? तो ये पड़ेगा आपके ऑप्शन राइट यहाँ पर कानपुर। वेरी गुड, देखिए सबका जवाब कानपुर वालों का आ रहा है, कह रहे हैं हमारे कानपुर में। ऑप्शन बी हो जाएगा कानपुर में। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है, कह रहे निम्न में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में किया जा रहा है? राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में जो किया जा रहा है, सॉरी ये राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? जल वाला है ना, राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में, या कह सकते हैं अंतःस्थ है ना, अंतःस्थ के हिसाब से, क्योंकि ये आपके नदियों के द्वारा हो रहा है, है ना, जलमार्ग है। तो आपके कहाँ से? इलाहाबाद में और हल्दिया के मध्य, है ना, और किस नदी में? तो आपकी गंगा नदी में। ठीक है, तो गंगा नदी है, ये वाटर हाईवे जो आपका है सबसे बड़ा वाटर हाईवे यही है आपका, ठीक है ना। और जो दूसरा वाटर हाईवे बड़ा हो जाता है वो आपकी ब्रह्मपुत्र नदी पर आपका है, ठीक है। और यहाँ पर दिया गया अगला क्वेश्चन है, तानसेन का मकबरा कहाँ है? तानसेन का मकबरा कहाँ पर है? तानसेन का मकबरा बताना है, तानसेन का मकबरा। चलिए, आगरा में, ग्वालियर में, झांसी में या जयपुर में? तो आपको पता है कि यहाँ का कहाँ से रिलेटेड थे, तो आपके ग्वालियर से थे, मतलब एमपी से थे, तो आपका जवाब भी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? तो आपके यहाँ पर हो जाएगा ग्वालियर से। अगला क्वेश्चन आपका दिया है, प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? प्रदेश में किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी, यहाँ पर बताना है। सांडी पक्षी विहार जो कि हरदेव में, हरदोई में है। नवाबगंज पक्षी विहार आपके नवाबगंज है ना। समान पक्षी विहार आपके मैनपुरी में है। सूर सरोवर पक्षी विहार, तो इसका ये मतलब आपके आगरा, तो इसका मतलब है कि आपका जवाब बी हो जाएगा, यहाँ पर आपका बी हो जाएगा आपके नवाबगंज पक्षी विहार, ये आपका सबसे आप कह सकते हैं कि सर्वप्रथम आपका यही हुआ था, ठीक है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाल मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है? लाल मिट्टी, तो लाल मिट्टी आगरा, मथुरा, एटा मैनपुरी, सीता सीतापुर और आपके बाराबंकी, मिर्जापुर और आपकी झांसी। तो देखो आपको पता है कि आपका झांसी एरिया में जैसे ही जाओगे, है ना, वहाँ पर आपको लाल मिट्टी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा डी, मिर्जापुर और आपकी झांसी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में अग्रणी, उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक ही किसका? जौ का है या चावल का है या बाजरा का है या दाल का है? बताइए, जौ, चावल, बाजरा, दाल, इनमें से कौन सा हो जाएगा ऑप्शन में? चलिए जवाब दीजिए, लॉक करिए भाई, सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सही ऑप्शन कौन होगा? सब लोग जवाब दीजिए, इसका सही जवाब कौन सा बनेगा? चलिए तो यहाँ पर आपका जवाब बनेगा कौन सा ऑप्शन? यहाँ पर ए नंबर जौ। देखो आपने यहाँ पर गेहूँ तो आप सुना ही था, है ना, गेहूँ तो आपने सुना होगा। अब गेहूँ जो आपका होता है कहीं ना कहीं आपका इसका जो एक और होता है जो जौ हो जाता है, तो इसके अनुसार आपका यहाँ पर ए लगाइएगा, ठीक है। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है? उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है? चलिए यहाँ पर दिया है चंद्रप्रभा, किशनपुर, हस्तिनापुर या रानीपुर। तो हस्तिनापुर जो आपका मेरठ वाला है, है ना, हस्तिनापुर मेरठ वाला जो आपका है ये आपका हो जाएगा सी नंबर, ये आपका सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। अगला क्वेश्चन है, निचली गंगा नहर का जो उद्गम स्थल है वो आपका कौन सा है? निचली गंगा नहर का जो उद्गम है ये आपके कहाँ पर है? चलिए बरेली, हरिद्वार, कानपुर या नरौरा। जवाब कौन सा लगा दें? नरौरा लगा दें, सबका लगा दें, नरौरा ही है तो सबका लगा देते हैं। चलिए तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, बिल्कुल सही है, आपका नरौरा हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है निम्न से कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आपके ऑप्शन इस प्रकार से दिए गए हैं। कह रहा है कोयला सोनभद्र में, चावल कह रहा है आपसे मिर्जापुर में, बाजरा कह रहा है आपके इलाहाबाद या आपके प्रयागराज में, दाल कह रहा है तो आपके दाल कह रहा है झांसी में। चलिए भाई, तो दाल का जो उत्पादन यहाँ पर कह सकते हैं होता है, कहाँ पर होता है? तो कोयला तो सही है, चावल का भी है, बाजरा के भी है और दाल दिया है। तो इनमें से आपका जवाब कौन सा बनेगा? चलिए तो यहाँ पर आपका जवाब कौन सा बनेगा? याद रखिए दालों का जो सर्वाधिक उत्पादन होता है वो आपके पूर्वी उत्तर प्रदेश में। पूर्वी उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कह सकते हैं कि आपके इलाहाबाद से, सॉरी, जो आपका बिहार है, बिहार के एरिया वाला आपका है, है ना, मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका जवाब जो बनेगा वो आपका बनेगा यहाँ पर डी वाला आपका नहीं सही है, है ना, डी वाला आपका नहीं सही है। और ये जो दाल है आपके हैं वो पूर्वी उत्तर प्रदेश में आपकी पैदावार की जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलहकुल जो आपका उत्सव है ये आयोजित किया जाता है, कहाँ पर किया जाता है? आगरा में, अलीगढ़ में, इटावा में या बाराबंकी में?
चलिए बताइए कहाँ पर किया जाता है। तो यहाँ पर आपका जवाब बनेगा सैंतीस का ऑप्शन राइट, आपका जवाब यहाँ पर आपका बनेगा आगरा में। कहाँ पर है? आगरा में है। जवाब यहाँ पर आपका ये हो जाएगा, आगरा में होता है हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव का आयोजन। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का शुभारंभ कब हुआ था? उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का जो आरंभ हुआ था ये कब हुआ था? किसान मित्र, और हमने आपको बताया भी था मित्र जब हो तो एक बनाइए, कितने बनाइए? मित्र एक बनाइए लेकिन नेक बनाइए, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से का हो जाएगा दो हज़ार एक, ठीक है, डेट याद रखिएगा। यहाँ पर आपका सन याद रखिए दो हज़ार एक में, ठीक है, डी नंबर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहे निम्न से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? चलिए यहाँ पर आपका आ ही चुका है, बिरजू महाराज कथक से, बिस्मिल्लाह खां शहनाई से, जाकिर हुसैन तबला से और अजमर अली खान सरोज से। मतलब यहाँ पर आपके हारमोनिया से ये आपके नहीं है ना, ये तबला से आपके थे। मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका सी बार आपका गलत दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? यहाँ पर आपके ऑप्शन नहीं दिए गए हैं ना, शायद दब गए हैं। तो यहाँ पर आपको पता है कि आपका जो आगरा, इलाहाबाद, जौनपुर और आपका लखनऊ, अगर आपके पास ऑप्शन ना भी हो तब भी आप जवाब दे सकते हैं कि कौन, तो आपका यहाँ पर कह सकते हैं आगरा, है ना, जो आपका आगरा होगा या और जौनपुर, जौनपुर सॉरी जौनपुर, जौनपुर। तो यहाँ पर क्योंकि आगरा तो दिया ही ऑप्शन में, यहाँ पर जौनपुर होना चाहिए, तो ऑप्शन एक दब गया है जौनपुर, है ना, जौनपुर। एक ऑप्शन और कर देते हैं तो भाई आपका भी हो जाएगा इलाहाबाद हो जाएगा, है ना, तो आपका जौनपुर को कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया है, कर्मा किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? कर्मा किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? चलिए, कर्मा किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? सोनभद्र, महोबा, मथुरा या खीरी, कहाँ का बनेगा? तो यहाँ पर आपको पता है कि आपके सोनभद्र का कहाँ पर है, तो आपके सोनभद्र का है, जो कर्मा है वो आपके सोनभद्र का है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय जो स्थित है उत्तर प्रदेश में, जो प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय है ये आपके कहाँ पर है? आगरा में, झांसी में, इलाहाबाद में या गोरखपुर में? बताइए भाई कहाँ पर है आपके? तो आपका जवाब हो जाएगा कौन सा? आपके ऑप्शन रेड आपके सी, आपके कहाँ पर? इलाहाबाद में, ठीक है, कहाँ पर है? तो इलाहाबाद में है। ऑप्शन रेड आपका यहाँ पर सी हो जाएगा इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन आपका दिया है, उत्तर प्रदेश में शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग इनमें से कौन सा है? चलिए यहाँ पर बताना है, उत्तर प्रदेश में शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग यहाँ पर कौन सा है? चवालीस नंबर में। तो अब तो आपको पता चल गया है, इस समय आपका जो है एन एच उन्नीस है ना, कौन सा है? अब आपका एन एच उन्नीस है, पहले आपका एन एच सेवन हुआ करता था, है ना, लेकिन यहाँ पर कह सकते हैं कि ऑप्शन नहीं है, तो इसके अनुसार आपका डी हो जाएगा। वैसे आपको डायरेक्ट याद रखना है, जो आपका नेशनल हाईवे नंबर आपका कौन सा है, उन्नीस नंबर का है, वो आपका उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा है, ठीक है। अगर ऑप्शन मिलता है तो उसी को लगाइएगा, क्योंकि वो आपका वर्तमान में है। अगला क्वेश्चन दिया है, सुराताल पश्चिमी बिहार स्थित है।
सुराहताल पक्षी विहार कहाँ पर है? चलिए यहाँ पर दिया है सुराहताल पक्षी विहार आपसे पूछा है, सुराहताल पक्षी विहार आपके कहाँ पर है? आजमगढ़ में, हरदोई में, प्रतापगढ़ में या बलिया में? कहाँ पर है आपका? तो सुराहताल पक्षी विहार आपके कहाँ पर है? बलिया में। कहाँ पर है? बलिया में है। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, बलिया हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, नरौरा आणविक संयंत्र अवस्थित है। नरौरा आणविक संयंत्र मतलब जो नरौरा परमाणु संयंत्र है, है ना, ये कहाँ पर है? अलीगढ़ में, आगरा में, मेरठ में या बुंदेलखंड में? कहाँ पर पड़ेगा? बुंदेलखंड, सॉरी बुलंदशहर है ना, बुलंदशहर। ऑप्शन डी हो जाएगा आपका, बुलंदशहर हो जाएगा। ठीक है, बुलंदशहर आपका हो जाएगा। और आगे आते हैं, कह रहा है पंचायत चुनाव लड़ने हेतु एक व्यक्ति की आयु होनी चाहिए। पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए एक व्यक्ति की जो उम्र होनी चाहिए वो आपकी कितनी होनी चाहिए? अठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष, पच्चीस वर्ष या तीन सौ बीस नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पर आपका जवाब कौन हो जाएगा? सी या जो आपका बी है ना, बी होगा, इक्कीस वर्ष होना चाहिए, इक्कीस वर्ष। अगर इक्कीस वर्ष हैं तो आप प्रधान प्रधान बन सकते हैं। भारत में प्रथम हवाई उड़ान का प्रदर्शन किया गया था। भारत में प्रथम हवाई उड़ान का प्रदर्शन किया गया था, ये कब किया गया था? आपके नैनी से किया गया था, है ना, जो कि आपका जवाब यहाँ पर बनेगा कौन सा? चलिए भाई, यहाँ पर सही जवाब कौन सा बनेगा? चलिए भाई, तो यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन आपका बनेगा यहाँ पर आपका ए नंबर 1911 में। ठीक है, कब? 1911 में, वो भी कब? तो 21 फरवरी। ठीक है, 21 फरवरी 1911 को ये आपकी चली थी। ठीक है, पहली हवाई आपकी डाक सेवा थी जो आपकी इलाहाबाद से नैनी के बीच आपकी चलाई गई थी, है ना। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश विभाजित किया गया है। उत्तर प्रदेश विभाजित किया गया है आपकी कितने सशस्त्र जलवायु क्षेत्रों में? तो यहाँ पर आपको जवाब देना है, क्या हो जाएगा आपका? तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करते हैं तो आपका जवाब हो जाएगा नौ सशस्त्र जलवायु क्षेत्र, है ना। ऑप्शन आपका बनेगा बी नंबर, नौ सशस्त्र जलवायु क्षेत्र। ठीक है, अगले बातें हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे हैं निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? Diesel locomotive work Varanasi, Indian telephone industries Raebareli, Bharat electronic limited Noida, तेल शोधन कारखाना आपके कहाँ पर? मथुरा। तो यहाँ पर आपको जवाब देना है इस प्रश्न में कि इस प्रश्न का सही जवाब इनमें से कौन नहीं है। ठीक है, तो इसका जवाब आपको देना है। आज की वीडियो इतना ही रखते हैं। ठीक है, और आपकी अगली क्लास जो आपकी है वो रात साढ़े आठ बजे, जो कि आपकी हिंदी की है, उसमें से आइएगा। और आज भी, आज संडे को जो क्लास होती है वो आपकी एक बड़ी क्लास होती है, थोड़ी मैराथन क्लास की होती है। तो यहाँ पर आपको डिजिटल भंडारा देखने को मिलेगा सौ प्रश्नों का। ठीक है, तो आप लोग आइए हिंदी वाली क्लास में Dev Gk Tricks में। ठीक है, धन्यवाद सभी को, जय हिंद, सभी को वंदे मातरम। उम्मीद है पसंद आया है, पसंद आया तो वीडियो लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा कि आज का जो आपका स्कोर रहा है हमारे हिसाब से पचास बटे पचास आपका होना चाहिए।
पूरे तरीके से पचास बटे पचास होना चाहिए, क्योंकि ऐसे कोई क्वेश्चन ही नहीं था कि आपको कंफ्यूज कर सके। फिर भी अगर आपके ने गलती किया है, अगर एक दो प्रश्न है तो आप लोग ज़रूर जवाब दीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।